नमस्कार दोस्तों, मार्च 2021 की शुरुवात हो चुकी है, इस महा महा शिवरात्री होली सहित कई बड़े तेवार पढ़ रहे हैं, हिंदू कैलेंडर का अंतिम महा फागुन भी इसमें ही शुरू हो जाता है मार्च महा में अशंकष्टी श्री गणेश चतुर्थी, विजय एकादशी, प्रदोश व्रत, खोली, महाशिवरात्री, फागुन अमावस्या, फुलेरा दूज, जैसे कई व्रत तिहवार पढ़ने वाले हैं तो दोस्तों, आईए जानते हैं इस महा पढ़ने वाले व्रत और तिहवारों की पूर जानकारी, उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि आप हमारे इस चानल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें चलिए वित्रों, अब जान लेते हैं व्रत और तिहवार के बारे में दू मार्च मंगलवार को संकष्टी चतुर्थी है संकष्टी चतुर्थी के साथ ही आज मंगलवार काभी दिन है और कभी चतुर्थी तिथी के दिन मंगलवार पड़ती है तो वह अंगार की चतुर्थी हो जाती है अंगार की चतुर्थी का सीधा संबंद मंगल ग्रह से है और मंगल एक तेज ग्रह है छे मार्च शनिवार को कलाष्टमी है भागुन मास की कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथी को कलाष्टमी का व्रत रखा जाता है इस दिव काल भैरफ का व्रत रखना अच्छा माना जाता है 10 मार्च को प्रदोश का व्रत है हर माह के दोनों पक्षों की त्रेयों दिशी को प्रदोश व्रत किया जाता है और प्रदोश व्रत की पूजा प्रदोश काल यानी रात्री के प्रतम प्रहर में की जाती है 11 मार्च गुरुवार को महाशिवरात्री है हर साल भागुन कृष्ण पक्ष की चतुर दशी तिथी को भगवान शिव को अत्यंत ही प्री महा शिवरात्री का व्रत किया जाता है वैसी तो पूरे साल ही प्रतेक महा के कृष्ण पक्ष और शुक लिपक्ष की चतुर दशी को भगवान शंकर को समर्पित मास शिवरातरी का वगत किया जाता है 13 मार्च शनिवार को भागुन अमावस्या है फागुन मास की सनान दान श्रद्वान दी की अमावस्या मनाई जाती है सनान दान का अधिक महत्व सुबह सुर्योदे के समय होता है लिहाजा आज कई तीर्थ स्तलों पर लोग सनान दान कर रहे होंगे इस दिन शनिवार पढ़ने के कारण शनी अमावस्या पढ़ रही है 17 मार्च बुद्वार को बिनायक चतुर्थी है हर महा की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथी भगवान गणेश को समर्पित होती है और इस दिन वृत रखने का विधान है इस दिन भगवान श्री गणेश की पूजा अर्चना करना शुक माना जाता है 21 मार्च रविवार को होला कष्ट फ्रारंब है होली के आठ दिन पहले हर साल होला कष्ट का आरंब होता है इस साल यह 21 मार्च के दिन शुरू हो रहा है भागुन माक्स की शुकल पक्ष की अश्टमी तिथी से भागुन पूर्णिमा तक का समय होला कष्ट कहा जाता है 25 मार्च गुरुवार को अमल की एकादशी है भागुन माक्स की शुकल पक्ष की एकादशी तिथी को अमल की एकादशी कहते है होली में पढ़ने वाली एकादशी को रंग भरी एकादशी भी कहा जाता है 28 मार्च रविवार को होली का दहन है हिंदू पंचान के अनुसार फागुन मार्स की पूर्णिमा को होली का का परव मनाया जाता है दो दिन पढ़ने वाले इस रंगों का तहवार को हर घर में बड़ी ही धूमधाम से मनाया जाता है मित्रों ये थी मार्च महिना 2021 की व्रत और तहवारों की संपूर जानकारी ये भी आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए जादा से जादा शेर कीजिए